खापरखेड़ा सिक्स नदी की पारशिवनी तहसील अंतर्गत दोपहर के समय पेंच नदी के गहरे पानी में डूबने से युवक की मौत हुई। बताया जा रहा है कि बीना संगम गांव के पास कन्हान कोलार पेंच यह तीनों नदियों का बीना संगम है। इस त्रिवेणी नदियों के संगम पर पिकनिक मनाने गया मृतक अपने दोस्तों के साथ डोरली शिवार के पास पेंच नदी में नहाने गए, लेकिन तीसरा मित्र नदी तट पर बैठा रहा, जहां दोनों दोस्त गहरे पानी में नहाते समय घुस गए। उनका निकलना मुश्किल हो गया। गहरे पानी के भंवरे में डूबने से एक की मौत हुई, जिससे मृतक को दोस्तों के साथ नदी में नहाना महंगा पड़ गया। प्राप्त जानकारी अनुसार सुरेश गुंडेराव कावड़े उम्र 35 साल ऐसा मृतक का नाम बताया गया। हकीकत ऐसी है कि अपने तीनों दोस्तों के साथ मृतक पिकनिक मनाने बीना संगम गया था, जहां संगम के कुछ अंतर पर डोरले शिवार में नहाने के लिए मृतक सुरेश और मोहन नामक मित्र नदी के गहरे पानी में उतरे तो मृतक सुरेश गहरे पानी के भंवरे में घुस गया, उसका बाहर निकलना मुश्किल हो गया। फिर तीसरा मित्र शालिक उइके ने उन दोनों दोस्तों को बचाने के लिए नदी में छलांग मारी तो मोहन नामक मित्र हाथ में लगा, उसे जिंदा ही सुरक्षित निकालने में सफलता मिली। लेकिन घटना के वक्त मृतक सुरेश को बचाना मुश्किल हो गया। काफी देर तक उसको ढूंढते रहे थे, लेकिन काफी देर दूर तक नहीं दिख पाया, जिससे सभी मित्रों में चिंता और भय का माहौल बन गया था। पुलिस को जानकारी मिलते ही पुलिस घटनास्थल पर पहुंची। तुरंत तैराकी लोगों को नदी के पानी में उतारकर मृतक का शव कुछ देर बाद मिला। शव को बाहर निकाला गया। पारशिवनी पुलिस ने घटना का पंचनामा कर शव को पोस्टमार्टम के लिए पारशिवनी सरकारी अस्पताल भेजा गया। पुलिस ने घटना की अकस्मात नोंद कर आगे की जांच कर रही है। BCN news के लिए खापरखेड़ा से दिलीप गजबे की रिपोर्ट।